दोस्तों, आप अपने स्मार्टफोन में तो कैमरा इस्तेमाल करते ही होंगे, साथ में बहुत सारे लोग डीएसएलआर कैमरा का भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज जिस कैमरे के बारे में हम आपको बताने वाले हैं वो कैमरा है आपके एम एस Excel का।
Mybigguide smart class join करने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ घंटी ज़रूर दबाएँ, जिससे नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले।
नमस्कार दोस्तों, मैं Abhimanyu bhardwaj आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। और इस video में हम जानने वाले हैं Excel के एक बेहतरीन camera tool के बारे में जो आपके बहुत काम आएगा, तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा।
तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने यहाँ पर Excel की एक शीट ली है जिस पर हमने दो मार्कशीट तैयार की हैं। पहली मार्कशीट शीट नंबर थ्री पर है और दूसरी मार्कशीट हमने इसी की सेम कॉपी बनाई है जो शीट नंबर दो पर है। अब यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि camera tool कैसे एक्टिव किया जाता है और मेन इसका उद्देश्य क्या है, क्यों इसको बनाया गया है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि camera tool को एक्टिव कैसे करते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा ऑफिस बटन पर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा Excel ऑप्शंस, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको कस्टमाइज़ का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर आपको एक मेन्यू दिखाई देगा। इसमें आपको जाना है ऑल कमांड्स पर और जब आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कैमरा का ऑप्शन। तो धीरे धीरे हम इसको स्क्रॉल कर लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर एक कैमरा का आइकन बना हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे इसको ऐड करा लीजिए। इसको ऐड कराने का मतलब हमारा ये है कि ये जो आइकन है अब आपको आपके क्विक एक्सेस बार में दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ से इसे ओके करिए और जैसे ही आप इसे ओके करेंगे आप देखेंगे कैमरा का जो आइकन है वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगा। अब Excel में ये कैमरा क्यों दिया गया है तो आपको मैं बता दूं, जब हम बहुत बड़ा डेटाबेस बनाते हैं और उस डेटाबेस के लिए हमको एक dashboard बनाना होता है जहां पर मुख्य मुख्य चीज़ें प्रदर्शित की जाती हैं उस डेटाबेस के बारे में, यानी जो मेन रिपोर्ट्स होती हैं उनको हम एक ही शीट पर, जैसे ग्राफ हो या किसी की मेन वैल्यूज़ हो, उनको हम एक शीट पर जब लगाते हैं तो वहाँ पर काम करता है camera tool. तो उसका बेसिक यूज़ मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मेरे पास एक शीट है और मुझे इसका एक स्नैपशॉट नीचे लेना है, यानी जो राम के इंग्लिश के नंबर हैं वो मुझे यहाँ पर नीचे लेने हैं। तो इसके लिए मुझे सबसे पहले उस सेल को सिलेक्ट करना होगा जिसकी वैल्यू मुझे नीचे डिस्प्ले करनी है। तो मैंने यहाँ पर इंग्लिश के जो नंबर हैं राम के वो सेलेक्ट कर लिए हैं। अब मुझे जाना होगा कैमरा वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर मैं कैमरा को क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे ये जो एरिया है वो सेलेक्ट हो जाएगा। अब आप कहीं भी जाकर या तो इसको इस तरीके से ड्रैग कर दीजिए या फिर कहीं भी जाकर इसे क्लिक कर दीजिए, तो आप देखेंगे यही जो नंबर है वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले होने लग जाएंगे। अब इसका फ़ायदा क्या है, अगर ये जो सेल है आपको बड़ा दिखाना हो, यानी इस तरीके से आप इसे अगर ड्रैग कर देंगे तो ये आपको बड़ा डिस्प्ले होने लग जाएगा। और कभी भी अगर आप इस सेल में कोई भी वैल्यू चेंज करते हैं, जैसे मैं सिक्सटी सेवन की जगह यहाँ पर ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर वो वैल्यू अपने आप डिस्प्ले होने लग जाएगी। यानी सिर्फ ये स्नैपशॉट नहीं है, ये जो कैमरा है ये उस सेल की जो ओरिजिनल वैल्यू होती है, रियल टाइम वैल्यू जो होती है, उसको डिस्प्ले करने लग जाता है और तभी इसका यूज़ किया जाता है dashboard में।
अब ऐसा नहीं है केवल आप इसी शीट की वैल्यू को आप कैमरा की मदद से यहाँ पर डिस्प्ले करा सकते हैं, आप किसी दूसरी शीट की वैल्यू को भी डिस्प्ले करा सकते हैं। तो उसके लिए भी आपको सिंपल यही करना होगा, आपको जाना होगा दूसरी शीट पर और यहाँ पर भी आप किसी भी सेल को ले सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे ले लेते हैं परसेंटेज को, तो हमने यहाँ से परसेंटेज पे क्लिक किया, कैमरा पे क्लिक किया। अब ये जो परसेंटेज वाला सेल है हमें राम के पहली वाली शीट के साथ में से डिस्प्ले कराना है। तो बस पहली शीट पर जाइए, तो जहाँ पर आपका ये जो आपने एक पहला सेल लिया था कैमरे की मदद से, उसके बराबर में ले जाके इसको छोड़ दीजिए। तो आप देखेंगे दूसरी शीट की भी जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले होने लग गई है और जो पहली शीट की वैल्यू है वो भी आपको यहाँ पर डिस्प्ले होने लग गई है। इसी तरीके से अगर आपने 10 या 12 शीट्स बना रखी हैं और आप चाहते हैं उन सभी की वैल्यूज़ को एक किसी शीट पर डिस्प्ले करना, तो आप बड़े आराम से कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपके पास ये बाउंडेशन भी नहीं है कि आप एक ही सेल एक बार में ले सकते हैं, आप कई सारे सेल्स को भी यहाँ पर एक बार में ले सकते हैं और उनको छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो दूसरी शीट का मैं पूरी आपको वैल्यू लेके दिखा देता हूँ। यहाँ पर शीट नंबर तीन पर हम जाते हैं और यहाँ से हम स्टूडेंट्स के जो मार्क्स हैं उन सभी को ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ये पूरा जो एरिया है वो सेलेक्ट कर लिया है। इस पर दोबारा से हम camera tool पर गए तो आप देखेंगे ये पूरा एरिया सेलेक्ट हो गया। अब शीट नंबर पहली पर जाते हैं और यहाँ पर इसके नीचे इसको क्लिक कर देते हैं। तो आप देखेंगे शीट नंबर दो का भी जो पूरा एरिया था, जो पूरे सेल्स थे, वो आपके पास आ गए हैं और ये जो dashboard है ये आपका तैयार हो गया है। थोड़ा सा अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप camera tool के यूज़ से कितना बेहतरीन dashboard तैयार कर सकते हैं। आप कहीं भी वैल्यू चेंज करेंगे वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले होने लग जाएगी।
आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। हम हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।